Good morning friends, welcome to our YouTube channel. मैं हूं आयुषी और आज ही 17 जून और 17 जून से करंट अफेयर्स के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे आज ही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है, हाल ही में किस राज्य में रज महोत्सव मनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही ऑप्शन है। हाल ही में जो राज हाल ही में जो ओडिशा राज्य है वहाँ पे रज महोत्सव मनाया गया है और यह दिनों ये जो है तीन दिन का अनूठा त्यौहार है जिसमें राज्य द्वारा मानसून की शुरुआत और पृथ्वी के नारीत्व का जो है जश्न मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस दौरान धरती माता या भूदेवी को मासिक धर्म आता है जो चौथा दिन शुद्धिकरण स्नान दिन होता है और तीन दिन के दौरान जो होता है महिलाएं जो है वो काम नहीं करती। तो इस बारे में राज महोत्सव काफ़ी रज महोत्सव काफ़ी खास है क्योंकि इस बार का जो उनका रज महोत्सव था वो काफ़ी खास था क्योंकि इस अवसर पर ओडिशा सरकार ने पीठा ऑन व्हील्स नाम से एक विशेष कार्यक्रम शुरू किया था। पीठा ऑन व्हील्स से क्या मतलब है कि जैसे आगरा में जो भी मीठी चीज़ें होगी, जैसे वहाँ का पेठा बहुत प्रसिद्ध है, तो वहाँ के जो पेठे की जो स्टॉल होंगे या कोई भी मिठाइयों के जो स्टॉल होंगे वो दूर दूर तक लगे हुए होंगे। मतलब कोई भी वहाँ भूखा नहीं रहेगा। इन उत्सव के उत्सव के दौरान हर किसी का जो है मुंह मीठा किया जाएगा। तो ये जो सर उड़ीसा सरकार थी उन्होंने पीठा ऑन व्हील्स एक नाम से एक विशेष कार्यक्रम जो है इस बार जो रज महोत्सव था उसमें शुरू किया था। तो इस बार का जो रज महोत्सव था उड़ीसा का वो काफ़ी ज़्यादा खास रहा है। तो इस त्यौहार को जो है उड़ीसा राज्य में उड़ीसा राज्य में मनाया जाता है जो तीन दिन का एक अनूठा त्यौहार होता है। इन तीन दिनों में महिलाएं काम नहीं करती है और इसमें वो काफ़ी सारे झूले वगैरह इस टाइप से जो है अपना इंजॉयमेंट करती है और काफ़ी सारे गाने वगैरह इस दिन गाते हैं ये लोग। इसके बाद अगर हम बात करें तो उड़ीसा में इस त्यौहार के अलावा और भी सात त्यौहार है, जैसे कि कलिंग महोत्सव है, चंदन यात्रा है, कोणार्क नृत्य महोत्सव है, माघ सप्तमी है, छऊ उत्सव है, नौखाई है और जतर छतर यात्रा है, छतर यात्रा है। कलिंग महोत्सव तो आपको पता ही होगा कि अशोक से संबंधित है और सम्राट अशोक से संबंधित है। और अगर हम यहाँ उड़ीसा की और बात करें तो यहाँ के जो गवर्नर है वो है गणेश लाल और यहाँ के जो कैपिटल है वो है भुवनेश्वर और पॉपुलेशन जो है उड़ीसा की वो है four point three seven crore और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है वो है नवीन पटनायक। जो टोटल आज के हमारे उड़ीसा के जो त्यौहार हो गए हैं वो आठ त्यौहार हमने आज जाने उड़ीसा के बारे में और उनके ये सारी डिटेल्स भी जाए कि गवर्नर जो वहाँ के वो गणेश लाल है, चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक है, कैपिटल भुवनेश्वर है, पॉपुलेशन जो है वो फोर पॉइंट थ्री सेवन है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन से जाने से पहले हम उड़ीसा की और ज़्यादा डिटेल ले लेंगे। तो ये इस मैप से हम उड़ीसा की डिटेल लेंगे। तो उड़ीसा ज़िला जो है पहले जो उड़ीसा ज़िला जो था वो पहले उड़ीसा के नाम से जाना जाता था।
और भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक राज्य है ये। तो मैंने आपको मैप के बारे में बताया है कि मैप को किस तरीके से देखना होता है। इस तरीके से हम मैप को देखते हैं। ये है मैप देखने का सही तरीका। तो ये हो गया उत्तर, ये हो गया दक्षिण और ये हो गया पूर्व और ये हो गया पश्चिम। तो इस तरीके से हम मैप को देखते हैं। तो इसमें जो ये उत्तरी राज्य है वो बोल रहा है कि भारत के पूर्वी तट पर स्थित, पूर्वी तट पर स्थित ये राज्य है, मतलब इस तरफ से यहाँ जो है पूर्वी तट जो आता है भारत का ये होता है। तो इस पूर्वी तट पर स्थित एक राज्य है उड़ीसा राज्य, और इससे पहले जो था उड़ीसा कहा जाता था। अगर हम उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा उत्तर में झारखंड है। हम मैप में देखेंगे, एक मिनट, ये मैप को हमने जूम कर लिया, ये हमें मिल गया उड़ीसा, ये है पूर्वी तटीय भाग। और उन्होंने कहा है कि उड़ीसा के उड़ीसा के मैप में उड़ीसा के उत्तर में जो है झारखंड है, ये उड़ीसा है और उड़ीसा का ये उत्तर है। यहाँ से आप ऊपर जाएंगे तो ऊपर में ये रहा उत्तर और ये उत्तर में ये है झारखंड। और उत्तर पूर्व में जो है, उत्तर पूर्व में पश्चिम बंगाल, दक्षिण में आंध्र प्रदेश है। उत्तर पूर्व में जब आप आएंगे तो आपको ये वेस्ट बंगाल दिखेगा, ये है पश्चिम बंगाल। और उसके बाद है दक्षिण में बंगाल, दक्षिण में आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के लिए नीचे साइड दक्षिण में है ये आंध्र प्रदेश है। तो इस तरीके से जब आप मैप में देखेंगे जूम कर करके तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाएगी। बस मैप पढ़ने का जो सही तरीका वो ये है कि उसे दिशाओं के अनुसार पढ़ा जाता है। ये हो गया पूर्व, उत्तर, दक्षिण, पूर्व और ये पश्चिम। तो इसके अकॉर्डिंग जब आप मैप पढ़ेंगे तो आप खुद ब खुद इस चीज़ को निकालना शुरू कर देंगे, क्योंकि ये पूर्वी तटीय भाग है जहाँ ये दिया है उड़ीसा और ये दिया है वेस्ट बंगाल, जो ये बोल रहा है कि पूर्व में पश्चिम, उत्तर पूर्व में है, ये उत्तर पूर्व में है। पश्चिम में ये जो बोल रहा है बंग, पश्चिम में बंगाल है, वेस्ट बंगाल, उत्तर पूर्व में पश्चिम बंगाल है और दक्षिण में जो है आंध्र प्रदेश है, ये दक्षिण में नीचे आंध्र प्रदेश है। और फिर उसके बाद है पूर्व में बंगाल की खाड़ी है। तो इस साइड जब आप आ जाएंगे तो पूर्व में आपको पूरी तरीके से बंगाल की खाड़ी दिख रही है। तो इस इस सबसे वो जो है घिरा हुआ है। और पश्चिम में है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ से वो यहाँ साइड घिरा हुआ है। तो इस तरीके से जो है उड़ीसा के चारों तरफ जो है पश्चिम, दक्षिण और पूर्व और उत्तर में जो भी राज्य है वो मैंने आपको बता दिए। तो आप भी एक बार जूम करके देख लेना। अब उसी प्राचीन राष्ट्रकाल, ये जो है उसी प्राचीन राष्ट्र कलिंग का एक आधुनिक नाम है जिस पर 261 ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक ने आक्रमण किया था और युद्ध में हुए भयानक रक्तपात में व्यवस्थित हो अंततः बौद्ध धर्म अंगीकार कर लिया था। तो आपने कलिंग युद्ध पढ़ा होगा जिसमें काफ़ी ज़्यादा खून खून खच्चर हुआ था, जो अशोक को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। वो ग्लानि से पूरी तरीके से भर गए थे वो अहिंसा को देखकर। फिर उन्होंने ये निश्चय किया था कि वो बौद्ध धर्म अपना लेंगे। तो प्राचीन राष्ट्र कलिंग का जो है आधुनिक नाम है ये उड़ीसा।
और जो आधुनिक उड़ीसा राज्य की स्थापना हुई थी वो हुई थी एक अप्रैल 1936 को हुई है। वो कटक के कनिका प्लेस में भारत के एक राज्य के रूप में हुई थी और इस नए राज्य को अधिकांश नागरिक उड़ीसा भाषी उड़ीसा भाषी जो नया राज्य बना था उड़ीसा, मतलब जो आधुनिक उड़ीसा है उसकी स्थापना एक अप्रैल 1936 में हुई थी। और जब स्थापना हुई तो अधिकांश नागरिक जो थे यहाँ के ओडिया भाषा बोलते थे। और इस राज्य में राज्य में जो है एक अप्रैल को उस उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस के रूप में जो है मनाया जाता है। तो इसका जो प्राचीन नाम था वो था कलिंग, और अभी आधुनिक नाम जो है उड़ीसा का वो है आधुनिक उड़ीसा। इसके पहले से उड़ीसा कहा जाता था। और आधुनिक उड़ीसा की जो स्थापना हुई थी वो एक जून 1936 को हुई थी और राज्य में एक अप्रैल को उत्कल दिवस या उड़ीसा दिवस के रूप में जो है मनाया जाता है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आज का कि वैश्विक पवन दिवस ग्लोबल विंड डे किस दिन मनाया जाता है? तो ग्लोबल विंड डे है जो 15 जून को मनाया जाता है। इसका सही आंसर है 15 जून। तो वैश्विक पवन दिवस जो है पहली बार 2007 में पवन दिवस विंड डे के रूप में मनाया गया। बाद में 2009 में इसका नाम बदलकर वैश्विक पवन दिवस ग्लोबल विंड डे कर दिया गया। वैश्विक पवन दिवस का आयोजन वीडियो विंड यूरोप और ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा किया जाता है। और और ये कब मनाया जाता है? पंद्रह जून को मनाया जाता है। और सबसे पहला जो विंड महोत्सव था वो मनाया गया था 2007 में। उसके बाद 2009 में जो है इसका नाम बदल के इसे पवन विश्व वैश्विक पवन दिवस मतलब ग्लोबल विंड डे कर दिया गया था। और ये जो दिवस है ये wind Europe global wind energy council के द्वारा जो है मनाया जाता है। तो अगर वैश्विक पवन ऊर्जा परिषद की हम बात करें तो ग्लोबल विंड डे 15 जून को मनाया जाता है। अगर हम वैश्विक पवन ऊर्जा परिषद की बात करें तो जिसका मुख्यालय है वो है ब्रुसेल्स बेल्जियम में, और जो इसकी स्थापना हुई थी वो 2005 में हुई थी। तो कि जिस प्रकार से सिंबल होता है इस इसका ग्लोबल विंड डे जो 15 जून को मनाया जाता है। और ये जो बनाया जाता है ये विंड यूरोप वो ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा बनाया जाता है। 2007 में पहली बार मनाया गया था, मतलब इसका जो नाम था वो विंड डे था। और दो हज़ार नौ दो हज़ार नौ में जो है इसका नाम चेंज किया गया, ग्लोबल विंड डे मतलब वैश्विक पवन दिवस रखा गया था, जो 15 जून को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आज का कि वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत को 114 देशों की सूची में किस स्थान पर रखा गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर जो डी है, चौदहवें स्थान पर रखा गया है। ऑप्शन नंबर डी सही ऑप्शन होगा कि वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत को 114 देशों की सूची में जो है वो चौदहवें स्थान पर रखा है।
तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स रैंकिंग में इंडोनेशिया जो है वो शीर्ष पर है। इसके बाद शीर्ष पाँच क्रमशः जो है वो केन्या, नाइजीरिया, म्यांमार और ऑस्ट्रेलिया है। इस सूचकांक को चैरिटी एंड फाउंडेशन द्वारा जारी किया जाता है, जो यूनाइटेड किंगडम में स्थित अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स जो होता है जिसमें रैंकिंग बताई जाती है, तो उस रैंकिंग में इंडोनेशिया जो है वो शीर्ष स्थान पर है। इसके बाद पांच जो क्रमशः है, केन्या सेकंड है, नाइजीरिया थर्ड है, म्यांमार फोर्थ है और ऑस्ट्रेलिया जो है वो फिफ्थ पोजीशन पर है। और लेकिन अगर हम भारत की बात करें तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 के अकॉर्डिंग भारत को जो है 114 देशों की सूची में जो है चौदहवें स्थान पर रखा गया है। और ये जो सूचकांक जारी किए जाते हैं वो चैरिटी एंड फाउंडेशन CAF द्वारा जारी किया जाता है, जो यूनाइटेड किंगडम में स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय जो है संगठन है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स के अकॉर्डिंग भारत को कौन से नंबर पर रखा गया है। तो भारत को जो इंडेक्स दिया था वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत को जो है इस सूची में जो है चौदहवें स्थान पर रखा गया है। और इसमें टोटल कितने देश हैं, तो 114 देश इस सूची में शामिल रहते हैं, जिसमें शीर्ष स्थान में अगर पूछा जाए तो शीर्ष स्थान पर इंडोनेशिया है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा international day of family remits अर्थात अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस कब मनाया जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो है 16 जून को मनाया जाता है। तो international day of family remits अर्थात अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस जो है वो 16 जून को मनाया जाता है। इस तरीके का इसका सिंबल होता है जो दिया हुआ है साइड में। और पहला अंतर्राष्ट्रीय परिवार पोषण दिवस जो है 16 जून 2015 को मनाया गया था। मतलब इस डे की जो शुरुआत हुई थी वो सन 2015 से हुई थी। उस टाइम भी 16 जून को जो है अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेषण दिवस मनाया गया था। और तब से 2015 से लेकर कंटिन्यू जो है 15 जून को जो है international day of family remits मतलब पहले अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेषण दिवस जो है मनाया, मनाते आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, हाल ही में किसने report it don't share it मतलब report it don't share it पहला पहल जो है वो शुरू की है। तो इसका सही आंसर है फेसबुक ने जो है हाल ही में report it don't share it पहल जो है वो शुरू की है। तो इसकी हम थोड़ी सी डिटेल और लेंगे। ये जो है थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अभी चल रहा है IT company ये जो भारत में काफ़ी सारी सोशल मीडिया है जिन्हें हम बंद करने की बात कर रहे थे, तो उससे रिलेटेड आज एक और क्वेश्चन आया है। अभी तक हमने पढ़ा था कि जो व्हाट्सअप, फेसबुक वगैरह हैं, इन्होंने अपने अपने शिकायत मंत्री जो शिकायत अधिकारी जो है और नोडल अधिकारी, शिकायत अधिकारी को जो है इन्होंने अभी अभी सिलेक्ट किया है कि कौन होंगे इनके शिकायत अधिकारी। तो उससे अभी एक हाल ही में एक और रिपोर्ट उन्होंने की है, एक और उन्होंने पहल शुरू की है फेसबुक ने। तो वो पहल है report it and don't share it, मतलब ये जो पहल है report it and don't share it जो होगी, ये आरंभ जो है इंडिया इंटर्नशिप साइबर फीस फाउंडेशन और अर्पण जैसे नागरिक समाज संगठनों के सहयोग से शुरू की गई है। तो इस पहल की जो शुरुआत हुई है, इस पहल की शुरुआत इंडिया इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट और साइबर पीस फाउंडेशन और अर्पण जैसे जो नागरिक समाज संगठन है इनके द्वारा शुरू की गई है। और इस पहल को एक एनिमेटेड वीडियो के साथ शुरू किया है। इन्होंने एक वीडियो बनाया है एनिमेटेड, और जो कि देखने में नकारात्मक प्रभावों को बताता है और बाल दुर्व्यवहार सामग्री का प्रसार उस बच्चे पर हो सकता है, ये उन्होंने बताया है। इस वीडियो में उन्होंने एक वीडियो बनाया है जिसके ज़रिए उन्होंने अपनी सारी चीज़ें बताई हैं और उन्होंने इसमें कहा report it don't share it की पहल शुरू की है। एनिमेटेड वीडियो के साथ शुरू किया है उन्होंने अपनी इस पहल को, जो देखने में नकारात्मक प्रभाव डालेगा पूरी तरीके से, और ये प्रभाव जो होता है बालक के दुर्व्यवहार सामग्री का प्रसार उस बच्चे पर हो सकता है, इस चीज़ को उन्होंने बताया। तो ऐसी सामग्री रिपोर्ट करने के लिए जहाँ बच्चे को खतरा है और तो वहाँ पे आप जो है वन ज़ीरो नाइन एट पर जो है कॉल करें और चाइल्ड लाइन इंडिया फाउंडेशन को इसकी रिपोर्ट करें। अभी हाल ही में जैसे आप अगर फेसबुक वगैरह चीज़ें ओपन करते हैं तो वो से कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो वहाँ सही नहीं होती, जो देखने लायक नहीं होती। तो जो फेसबुक की ऐप है वो बड़ों के साथ साथ छोटे भी चलाते हैं। तो ये उसी चीज़ के बारे में बताया जा रहा है कि ये जो जो गलत चीज़ें हैं इनका बच्चों पे किस प्रकार से असर होता है। तो इस चीज़ को बताने के लिए अगर बच्चों पर ख़तरा मंडरा रहा है तो उसके लिए जो भी पेरेंट्स हैं वो इस चाइल्ड लाइन इंडिया फाउंडेशन पे जो है कॉल कर सकते हैं, जिसका नंबर दिया है वन ज़ीरो नाइन एट पे कॉल करें, चाइल्ड लाइन इंडिया फाउंडेशन को इसकी रिपोर्ट करें। अगर सामग्री फेसबुक परिवार की ऐप पर मौजूद है तो इसकी report F B dot M E slash online child protection पर की जा सकती है। अगर ये सामग्री आपको फेसबुक पर मिलती है तो आप फेसबुक पर इसे इस जगह पे, इस लिंक पर जाकर जो है शिकायत कर सकते हैं, F B dot M E slash online children protection. और फेसबुक ने बॉलीवुड अभिनेत्री नेहा धूपिया के साथ भी भागीदारी की है, जो इंस्टाग्राम पर एक समुदाय फ्रीडम टू फ्री चलाती है, जो महिलाओं के लिए स्तनपान के बारे में बोलने और उसके आसपास की चुनौतियों के बारे में खुला संवाद करने के लिए सुरक्षित स्थान है। तो <clears throat> ये जो है फेसबुक में अभी जो सारी इंडिया में कहा गया था कि हम इन सारी सोशल मीडिया को बंद कर देंगे क्योंकि इनका कोई शिकायत अधिकारी नहीं होता। अगर हमें कोई चीज़ गलत लगे तो हम इसकी कंप्लेंट नहीं कर सकते। तो फटाफट से जो भी सोशल मीडिया साइट्स थी जिन्हें लगा कि उनकी, उन्हें डर लगा कि जब वो भारत में बंद हो जाएगी तो उन्होंने अपने अपने शिकायत अधिकारी, एक नोडल अधिकारी को नियुक्ति करना शुरू कर दिया। और इसी चीज़ को देखते हुए अब यहाँ पे जो है रिपोर्ट की जा सकती है। तो ये जो एक लिंक दी है फेसबुक में, अगर फेसबुक में आपको कोई भी चीज़ गलत लगती है, जो भी कंटेंट आपको गलत लगता है, तो आप इस लिंक पे जाके वहाँ पर बच्चों के लिए अगर वो चीज़ सही नहीं है तो यहाँ पे जाके आप शिकायत कर सकते हैं। और अगर वो फेसबुक पे आपको नहीं है, कहीं और है, तो आप चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। चाइल्ड हेल्पलाइन जो नंबर है, चाइल्ड लाइन जो नंबर है इंडिया फाउंडेशन की, उसका जो नंबर है आपको दिया है वन ज़ीरो नाइन एट, यहाँ जाकर आप जो है कॉल कर सकते हैं और अपनी शिकायत बता सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं उस ऐप के ख़िलाफ़ या उस सोशल मीडिया के ख़िलाफ़।
तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट। आज का जो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, क्योंकि सोशल मीडिया की यही सोशल मीडिया हर कोई यूज़ करता है, बड़े से लेकर छोटा हर एक पर्सन यूज़ करता है। तो ये जो जानकारी थी, आज की इन्फॉर्मेशन थी, काफ़ी ज़्यादा काम करे, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि हाल ही में किसने वैश्विक योग सम्मेलन 2021 के उद्घाटन समारोह को संबोधित किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो है डॉक्टर हर्षवर्धन ने वैश्विक योग सम्मेलन 2021 के उद्घाटन समारोह को जो है संबोधित किया। तो हाल ही में जो है ये कार्यक्रम सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर मोक्षयतन योग संस्थान द्वारा आयुष मंत्रालय, भारत सरकार और भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के साथ मिलकर आयोजित किया गया था, जिसे डॉक्टर हर्षवर्धन ने इस समारोह का आ, समारोह को जो है संबोधित किया। वैश्विक योग सम्मेलन 2021 जो सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर मोक्षयतन योग संस्थान द्वारा और आयुष मंत्रालय और भारत सरकार और भारतीय संस्कृति संबंध परिषद के साथ जो मिलकर आयोजित किया था, जिसे डॉक्टर हर्षवर्धन ने संबोधित किया। तो इसमें यही था आज का क्वेश्चन कि अगर क्वेश्चन आता है कि वैश्विक योग सम्मेलन 2021 का उद्घाटन समारोह किसने संबोधित किया था, तो इसका सही ऑप्शन होगा डॉक्टर हर्षवर्धन ने किया था और ये स्वास्थ्य मंत्री है हमारे, तो ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है आज का, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक जुलाई से सभी सरकारी प्राथमिक एवं उच्च माध्यमिक उच्च प्राथमिक विद्यालयों को शिक्षक एवं कर्मचारियों के लिए खोलने के आदेश दिए हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है हाल ही में हाल ही में दिशा निर्देश दे दिए हैं कि एक जुलाई से होंगे सारे जो जितने भी गवर्नमेंट प्राथमिक प्राइमरी स्कूल से और जो हायर प्राइमरी स्कूल से जितने भी विद्यालय वगैरह हैं, तो वो जो है शिक्षक और जो उनके कर्मचारी, वहाँ जो भी कर्मचारी है शिक्षकों के अलावा, तो उनके लिए जो खोल दिए जाएंगे, लेकिन वहाँ बच्चे नहीं जाएंगे। तो एक जुलाई से सभी सरकारी प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय जो है खोल दिए जाएंगे, केवल और केवल शिक्षक और कर्मचारियों के लिए। तो यहाँ पे जो है एक जुलाई से अब उत्तर प्रदेश में तो सभी चीज़ खुलने की तैयारी हो गई है, मतलब सरकारी प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय जो है शिक्षकों एवं कर्मचारियों के लिए खोल दिए जाएंगे। ऐसे ही धीरे धीरे सारे राज्यों में जो है चीज़ें खुलती जाएगी। कोरोना की अभी जो पकड़ है वो काफ़ी ढीली हुई है, क्योंकि अभी कोरोना के खतरा कहाँ जो थोड़ा हद तक जब तक लॉकडाउन लगने के बाद कहीं ना कहीं कम हुआ है। तो अगर हम यहाँ उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश के जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल, कैपिटल है लखनऊ और जो चीफ मिनिस्टर है वो योगी आदित्यनाथ है। लखनऊ को जो है नवाबों का शहर भी कहा जाता है और इसके बाद इसके चीफ मिनिस्टर इम्पोर्टेंट है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है आज का, हाल ही में ई पी एफ ओ ने कर्मचारियों की भविष्य निधि कोष यू ए एन से आधार नंबर को जोड़ने की एक जोड़ने की एवं रिटर्न दाखिला करने की अवधि को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही ऑप्शन होगा एक सितंबर तक जो है ये अवधि बढ़ा दी गई है। तो हाल ही में जो ईपीएफओ ने कर्मचारियों के भविष्य निधि कोष से आधार नंबर को जोड़ने एवं रिटर्न दाखिला की अवधि को जो है वो एक सितंबर कर दिया है। ये जो गौरतलब है कि इससे पहले जोड़ने की जो तारीख थी वो एक जून 2021 रखी गई थी और इसे अब बढ़ाकर एक सितंबर 2021 कर दिया है। तो अगर हम यहाँ पे एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, मतलब ईपीएफओ की अगर बात करें, तो इसकी स्थापना जो हुई थी वो चार मार्च उन्नीस सौ बावन में हुई थी और नई दिल्ली में, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। और ई पी एफ ओ का फुल फॉर्म अगर आपको आता है तो वो ये है employees provident fund of organisation. ये भविष्य निधि है, कर्मचारियों की भविष्य निधि कोष कहलाता है ये। तो इसमें जो है आधार कार्ड और रिटर्न दाखिला की जो है अवधि को अब जो एक जून थी उसे बढ़ाकर एक सितंबर 2021 कर दिया गया है, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने क्रिकेटर पर लगे किस क्रिकेटर पर लगे आजीवन प्रतिबंध को हटा दिया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो है अंकित चौहान पे जो एक प्रतिबंध लगाया गया था और आजीवन प्रतिबंध था, वो प्रतिबंध को जो है हाल ही में बीसीसीआई ने इस क्रिकेटर कंट्रोल बोर्ड ने इस क्रिकेटर पर लगे जो प्रतिबंध था, आजीवन प्रतिबंध, उसको जो है हटा दिया है। तो साल 2013 में चौहान मतलब अंकित चौहान पे इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के छठे संस्करण के दौरान स्पॉट फिक्सिंग के आरोप में जो है इन्हें गिरफ्तार किया गया था। इन्हें स्पॉट फिक्सिंग की थी और इस आरोप में इन्हें गिरफ्तार कर आजीवन आजीवन प्रतिबंध लगा दिया था क्रिकेट को लेकर। तो अंकित चौहान दिल्ली पुलिस ने अजीत चंदीला और श्रीसंत के साथ गिरफ्तार किया था। अंकित चौहान के साथ और भी जो लोग दो गिरफ्तार हुए थे वो थे अजीत चंदेला और श्रीसंत। तो इन्हें जो है दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार किया था। उसके बाद बीसीसीआई ने इन पे प्रतिबंध लगा दिया गया था क्रिकेट को लेकर। तो ये तीनों ही उस समय राजस्थान रॉयल्स के लिए खेल रहे थे। सितंबर 2013 में अंकित चौहान और श्रीसंत को बीसीसीआई की अनुशासन समिति द्वारा आजीवन क्रिकेट के प्रतिबंधित कर दिया गया था। अजित चंदेला के तो शायद क्लियर हो गए थे तो इनको इनको नहीं किया था, लेकिन अंकित चौहान और श्रीसंत जो थे इन्हें बीसीसीआई ने जो है अनुशासन समिति द्वारा आजीवन क्रिकेट के प्रतिबंधित कर दिया था 2013 में। लेकिन जो भी केस चल रहा होगा या जो भी बातें हो रही होगी तो कहीं ना कहीं अजय चौहान अंकित चौहान जो है ये क्लियर हो गए होंगे इस इस मुकदमे से। तो इन पे से जो है क्रिकेट इन पे से जो है बीसीसीआई ने जो प्रतिबंध लगाया था, आजीवन प्रतिबंध लगाया था क्रिकेट को लेकर, वो हाल ही में हटा दिया है। तो इसमें जो क्वेश्चन आ सकता है कि इन पे जो प्रतिबंध लगा था वो कब लगा था, तो 2013 में लगा था। बीसीसीआई ने ही ये प्रतिबंध लगाया था, लेकिन 2021 में आते आते इन पे से ये प्रतिबंध जो है पूरी तरीके से हटा दिया है।
क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित निम्न में से किस कन्नड़ अभिनेता का 38 वर्ष की आयु में सड़क दुर्घटना में निधन हो गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी जो है संचारी विजय जो है इनका हाल ही में जो है सड़क दुर्घटना में जो है इनका निधन हो गया। ये काफ़ी ज़्यादा एज के नहीं थे, कन्नड़ अभिनेता थे, काफ़ी अच्छे अभिनेता है ये। तो राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित मतलब नेशनल अवार्ड से जो है इन्हें सम्मानित किया गया था। तो नेशनल अवार्ड से सम्मानित कन्नड़ अभिनेता संचारी विजय का जो है अड़तीस वर्ष की उम्र में सड़क दुर्घटना में जो है इनका निधन हो गया है। तो संचारी विजय फिल्मों में अपने खास और अलग अभिनय के लिए है जो जाने जाते थे। और संचारी विजय ने साल 2011 में फिल्म रंगप्पा होगबितना से एक्टिंग डेब्यू किया था। 2011 में ये एक्टिंग के करियर में आए थे। और गौरतलब है कि फिल्म नानू अवानाल्लू अवालू के लिए संचारी ने नेशनल अवार्ड जीता था। मतलब 2011 में आए थे, ज़्यादा टाइम इन्हें नहीं हुआ। फिर जो इनकी सेकेंड मूवी या जो मूवी थी इनकी नानू अवनाला, और इनमें उन्होंने जो है नेशनल अवार्ड जीता था। तो ये नेशनल अवार्ड जीतने वाले वह सबसे सम्मानित होने वाले जो अभिनेता थे, इनका हाल ही में जो है सड़क दुर्घटना में निधन हो गया है। तो काफ़ी दुखद खबर है ये कन्नड़ अभिनेता कन्नड़ के लिए। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन. Question number eleven है आज का हमारे इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो जो इसमें जो क्वेश्चन है हमारा वो है जॉन हॉकिंस यूनिवर्सिटी ट्रैकर के मुताबिक कोविड नाइन्टीन के कारण छः लाख मौतें दर्ज करने वाला पहला देश निम्न में से कौन बन गया है? तो इसका सही आंसर है अमेरिका। अमेरिका में जो है कोविड नाइन्टीन से जो मौतें हुई है वो छः लाख मौतें दर्ज की गई है कि छः लाख जितनी मौतें वहाँ हो गई है और पहला ऐसा देश है जहाँ पे इतनी मौतें कोविड नाइन्टीन से हुई है। तो जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ट्रैकर के अनुसार जो है अमेरिका में कोविड नाइन्टीन को लेकर जितनी मौतें हुई है उनका आंकड़ा जो है वो है छः लाख छः लाख है। तो अमेरिका दुनिया में कोरोना से सबसे ज़्यादा प्रभावित देशों में से एक था, सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था कोरोना से अमेरिका। और अब यहाँ कोरोना संक्रमण के चलते जान गंवाने वालों की संख्या छः लाख के पार हो गई है। और कैलिफोर्निया राष्ट्रीय मृत्यु दर सूची में सबसे ऊपर है। यहाँ पे जो है तिरसठ हज़ार एक सौ इक्यानवे मौतें हुई है। जो कैलिफोर्निया है वो राष्ट्रीय मृत्यु दर की जो सूची है उस सूची में सबसे फर्स्ट पोजीशन पर है, क्योंकि यहाँ पे जो मृत्यु दर की अगर हम बात करें जो मौतें हुई है तो वो तिरसठ हज़ार मौतें हो चुकी है। और न्यूयॉर्क में इसके बाद जो है तिरपन हज़ार पाँच सौ अंठावन मौतें हुई है। और टेक्सास में जो मौतें हुई है वो है इक्यावन हज़ार नौ सौ चालीस। और फ्लोरिडा में जो है सैंतीस हज़ार दो सौ पैंसठ मौतें हुई है। सबसे ज़्यादा जो हुई है छः लाख मौतें जो हुई है तो वो कहाँ हुई है? अमेरिका में हुई हैं।
तो कहीं ना कहीं जो हमारी भारत की, अपनी इंडिया की जो कंडीशन है वो कंट्रोल में है और हम सब यही दुआ करते हैं, यही सब उन्नति करते हैं कि कोविड नाइन्टीन जो है जल्द से जल्द देश से ख़त्म हो और पहले की स्थिति में हम आ जाए, सब कुछ नॉर्मल हो जैसा पहले था, ये कैदी की ज़िंदगी से हम बाहर निकले और सब चीज़ें जो है स्टार्ट हो जाए। धीरे धीरे जो है सब स्टार्ट हो रहा है। बस हमारे जो इंडिया में जो है इतनी कंडीशन ख़राब नहीं हुई है और उम्मीद है कि इतनी नहीं होगी आगे भी। तो बढ़ते जो हमारा अगर आपका वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और इसके फ्री पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो thank you, have a nice day.